Hello guys, welcome to Edua. Friends, आज हम लोग NABARD Grade A की जो एग्ज़ाम है उसके बारे में थोड़ा सा उसका पैटर्न डिस्कस करेंगे और आने वाले समय में कब तक इसकी नोटिफिकेशन आ सकती है इस बात को लेकर बहुत सारे कन्फ्यूजन्स चल रही हैं और स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डाउट में हैं कि एग्ज़ाम आएगी भी कि नहीं या फिर और डिले हो जाएगी, एग्ज़ाम का पैटर्न किस तरह से होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, किस तरह के पर्क्स मिलते हैं अगर आप ना, NABARD के ग्रेड ए यानी कि असिस्टेंट मैनेजर बन जाते हो। तो इन सभी चीज़ों को आज हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि एग्जैक्टली NABARD है क्या। ओके, NABARD के बारे में बहुत ज़्यादा लोगों को बहुत सारे कन्फ्यूजन्स रहते हैं, उनको मालूम नहीं है कि ये कोई एक पब्लिक सेक्टर बैंक है या फिर क्या है, कौन सा इंस्टीट्यूशन है एग्जैक्टली, क्यों NABARD को बनाया गया, ये बैंक करती क्या है। तो इसलिए बेसिकली हमको पहले मालूम होना चाहिए कि NABARD किस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है, क्यों इसे बनाया गया, राइट, कब ये बनी, थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री या इसका इन्फॉर्मेशन हम लेते हैं। तो सबसे पहले NABARD का जो फुल फॉर्म है that is National Bank for Agriculture and Rural Development. Okay, N से नेशनल हो गया, बी से आ गया बैंक, ए से आ गया एग्रीकल्चर, are से आ गया रूरल एंड डी से आ गया डेवलपमेंट। ठीक है, तो NABARD जो है ये नाम नहीं है, ये शॉर्ट फॉर्म है किसका, National Bank for Agriculture and Rural Development. बहुत बेसिक सी चीज़ है, पता होनी चाहिए, इसलिए हमने यहाँ पे बता दी। चलिए, कब सेटअप हुआ था, कब इसको एस्टेब्लिश किया गया था? इन द ईयर 1982। यानी कि अगर आप लोग इंटरव्यू में पहुंच गए, NABARD Grade A ऑफिसर के इंटरव्यू में पहुंच जाते हो, बेसिक सी बात पूछ ली किसी ने आपको कि भाई कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इस बैंक का और आपको नहीं पता है, तो ये अनएक्सेप्टेबल है, यानी कि ये सही नहीं लगेगा कि भाई आपने NABARD की तैयारी कर ली, आपने प्रीलिम्स निकाल दिया, मेंस क्लियर कर दिया, इंटरव्यू में बैठ गए, लेकिन आपको इतनी बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं है कि कब ये बैंक बनी थी। इसीलिए इसको याद रखना, 1982 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। क्यों हुआ था? बैंक्स की कमी थी क्या हमारे देश में? इंडिया में बैंक्स की कमी थी क्या? RBI थी, SBI थी, बाकी भी बहुत सारी पब्लिक सेक्टर बैंक थी, प्राइवेट बैंक्स थी, फिर क्यों ज़रूरत पड़ गई NABARD बनाने की अलग से, क्या ज़रूरत थी? तो उसका जो मेन गोल था जिसको लेकर ये NABARD बैंक बनाई गई वो क्या था? To promote rural development, agriculture development using credit and non credit approaches. यानी कि देखिए, बैंक्स तो बहुत सारी थी, आज भी हैं, पहले भी थी, ठीक है, लेकिन जनरली होता क्या था ना कि जो बैंक्स हैं वो अपने प्रॉफिट बनाने का काम करती हैं, यानी उनका जो मेन मोटिव होता है जनरली, अगर आप प्राइवेट बैंक लो चाहे पब्लिक सेक्टर बैंक भी ले लो, तो उनका कहीं ना कहीं एक बेसिक मोटिव क्या है, टू सस्टेन। अगर उनको सस्टेन करना है तो क्या करना पड़ेगा, उन्हें प्रॉफिट तो बनाना पड़ेगा, है ना। फ्री में तो कोई भी बिजनेस चलता नहीं है, तो this is also a business, banking is also a business. तो क्या होता था कि जनरली अच्छा बिजनेस कहाँ मिलेगा, सिटीज़ में मिलेगा, है ना, जहाँ पे लोगों के पास पैसा है, जहाँ पे लोगों के पास अच्छा रोज़गार है, लोग ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, उनके बिजनेस अच्छे चल रहे हैं, ओके, उनकी इनकम लेवल्स काफ़ी हाई हैं, तो वहाँ पे क्या है, बैंक्स को अच्छा डिपॉजिट्स मिलता है, बैंक्स को अच्छा बिजनेस मिलता है, तो उनका प्रॉफिट्स भी बढ़ता है, चाहे वो गवर्नमेंट बैंक हो चाहे प्राइवेट बैंक हो, राइट। तो ऐसे में होता ये है <coughs> सॉरी कि जो हमारे देश के रूरल एरिया है, रूरल मतलब जो गांव के देहात के जो हिस्से हैं, वहाँ पे बैंकिंग फैसिलिटीज़ उस लेवल की नहीं उपलब्ध होती जैसे कि आपको सिटीज़ में मिलती हैं। तो और आजकल का जो ज़माना है वहाँ तो सब कुछ प्रॉफिट के लिए हो रहा है, तो इसलिए क्या हो गया, जो हमारे कंट्री का जो रूरल पार्ट था, जो गांव देहात के जो पिछड़े इलाके थे देश के, वहाँ पर वहाँ के लोगों को उनकी खेती करने के लिए या फिर कोई छोटे मोटे बिजनेस करने उनको, तो उसके लिए प्रॉपर क्रेडिट फैसिलिटीज़ उपलब्ध नहीं हो पा रही थी नाइनटीन एटीज़ में, ओके, उस समय में कि उन लोगों को जल्दी से वहाँ पे अच्छी बैंक होती नहीं थी। और अगर वो लोग शहर जाकर लोन लेना चाहते हैं, खेती करना है, सीड्स खरीदना है, या फिर छोटे मोटे कोई कॉटेज इंडस्ट्री चलानी है, कोई कुटीर उद्योग वगैरह करने हैं, तो उसके लिए उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, बिकॉज उनके पास इतना कुछ गिरवी रखने के लिए, कोलेट्रल रखने के लिए होता नहीं था कि जो कि जो सिटीज़ में जो प्राइवेट बैंक्स या फिर गवर्नमेंट की बैंक्स भी उनकी जो रिक्वायरमेंट होती थी, गाँव के लोग वो फुलफिल नहीं कर पाते थे। और फिर उनको क्या करना पड़ता था, उन्हें जो गांव में जो लोग पैसा उधार देते हैं बहुत हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, उनसे पैसा उधार लेना पड़ता था। इससे उनका डेवलपमेंट ठीक से हो नहीं पा रहा था। तो यही सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए भारत सरकार ने NABARD बैंक की स्थापना की 1982 में। ओके, किस लिए? रूरल डेवलपमेंट और एग्रीकल्चर जो सेक्टर है हमारे कंट्री का, उसको डेवलप करने के लिए। कैसे कैसे डेवलप करेंगे? क्रेडिट देंगे एक तो, यानी कि फाइनेंस करेंगे, लोन्स देंगे, plus non credit approach use करके। अब क्रेडिट का तो आपको मतलब समझ में आ गया क्या, कि लोन दे देना, ठीक है। लेकिन नॉन क्रेडिट अप्रोच क्या होता है? लोन नहीं दोगे आप तो लोगों को मदद कैसे करोगे डेवलप करने में, है ना। तो उसके लिए क्या किया गया, काउंसलिंग एंड कंसल्टेंसी सर्विसेज। ये जो काउंसलिंग हो गया या फिर कंसल्टेंसी सर्विसेज हो गया, ये नॉन क्रेडिट अप्रोच में आता है। यानी कि हम आपको डायरेक्टली पैसा तो नहीं देंगे, लेकिन आपको अगर आप गांव के किसी हिस्से में रहते हो, रूरल इंडिया में रहते हो, तो वहाँ पर अपने एग्रीकल्चर को कैसे आप ज़्यादा अच्छा डेवलप कर सको, ज़्यादा अच्छी खेती कर सको, ओके, आप प्रॉपर आपको एग्रीकल्चर की ट्रेनिंग दी जाए, अलग अलग सीड्स, अलग अलग एनवायरनमेंट के हिसाब से कैसी खेती करनी चाहिए। फिर आपको छोटी मोटी अगर कोई विलेज कॉटेज इंडस्ट्री लगानी है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री लगानी है रूरल पार्ट्स में, या फिर <coughs> सॉरी आप रूरल आर्टिसन हो, यानी कि आप कढ़ाई बुनाई का कुछ काम करते हो, या फिर आप कुछ मतलब पॉटरी वगैरह पॉट्स बनाते हो, कुछ आप किसी कला को विकसित कर रहे हो, तो उसके लिए अगर आपको कुछ लोन चाहिए तो लोन देंगे, या फिर आपको आपके बिजनेस को कैसे स्केल करना है उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग दी जाएगी, कंसल्टेंसी सर्विसेज दी जाएगी। तो बेसिकली जो NABARD है वो दो तरह के काम करती है। एक तो रूरल इंडिया में या फिर रूरल जो एरियाज हैं वहाँ पे एग्रीकल्चर और जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ होती हैं, ओके, उनको डेवलप करने के लिए क्रेडिट फैसिलिटीज़ दिलवाती है, या फिर नॉन क्रेडिट फैसिलिटीज़ यानी कि काउंसलिंग एंड कंसल्टेंसी सर्विसेज उपलब्ध कराती है, है ना। तो वही बात कही गई है, it also supports small scale industries, village cottage industries and rural artisans. तो इन सभी लोगों को सपोर्ट करती है NABARD. It conducts training and development programs in rural areas of the country. यानी कि देखिए जो रूरल पार्ट्स हैं हमारे, तो वहाँ पर जाकर NABARD क्या करती है, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स कंडक्ट कराती है, डेवलपमेंट प्रोग्राम्स करवाती है, जिससे कि वहाँ के लोग अपने पैरों पे खड़े हो सकें, छोटे मोटे व्यापार कर सकें, अगर वो खेती करते हैं तो खेती को और ज़्यादा स्केल अप कर सके, ओके, जो मार्केट्स होती हैं वहाँ जाके अपने फसल को अच्छे दामों पर बेच सके। उनको बेसिक जो ट्रेनिंग होती है, चाहे खेती के जो मॉडर्न एग्रीकल्चरल टेक्निक्स हैं उनकी ट्रेनिंग दी जाती है गाँव में जाके, इससे कि वहाँ के लोगों का ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। तो ये बेसिक एक हमने थोड़ा सा इंट्रो देख लिया फ्रेंड्स NABARD बैंक के बारे में, ये बैंक की स्थापना कब हुई, क्यों हुई, बेसिक गोल्स क्या है इस बैंक के, एंड हमने एक चीज़ जान ली कि बेसिकली NABARD जो है वो रूरल इंडिया के डेवलपमेंट के लिए काम करती है, एग्रीकल्चर के जो फील्ड में लोग काम कर रहे हैं उनके डेवलपमेंट के लिए भी काम करती है। तो ये फ्रेंड्स एक बेसिक इंट्रोडक्शन है कि हमको मालूम होना चाहिए हम जिस बैंक के लिए एग्जाम में बैठने जा रहे हैं वो बैंक एग्जैक्टली क्या करती है। चलिए आई होप आपको इतना समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ते हैं। ओके, अब देखिए, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसके लिए आज का वीडियो है, NABARD Grade A Notification कब आने वाली है, क्या एग्जैक्ट डेट है। तो भाई ये बताना बहुत मुश्किल है। एक तो पहले ही पेंडेमिक का जो प्रॉब्लम चल रहा है उसके कारण बहुत सारे एग्ज़ाम डिले हो रहे हैं, जैसे कि आपने देखा भी होगा यूपीएससी एग्ज़ाम भी डिले हो गया है। तो एग्जैक्ट डेट बता पाना तो काफ़ी मुश्किल है, लेकिन जितने भी सोर्सेज से मालूम पड़ रहा है तो वो ये है कि नोटिफिकेशन जो है एक्सपेक्टेड कब है, सेकेंड से थर्ड वीक ऑफ जून 2021, यानी सेकेंड से थर्ड वीक में जून में नोटिफिकेशन आ सकती है। ठीक है, फेज़ वन एग्जाम की एक्सपेक्टेड डेट मैं फिर से बता रहा हूँ, एक्सपेक्टेड है, कुछ भी कंफर्म नहीं है, third to fourth week of July 2021 इसमें आपका फेज़ वन एग्जाम कंडक्ट हो जाएगा अगर सब कुछ सही चलता रहा, है ना। अभी अगर पेंडेमिक जो इशू चल रहा है उस केसेस में कम आ जाते हैं, कंट्रोल हो जाता है, सब लॉकडाउन खुल जाता है, तो फेज़ वन का एग्जाम आपका थर्ड या फोर्थ वीक ऑफ जुलाई 2021 में कंडक्ट हो सकता है। फेज़ टू एग्जाम एक्सपेक्टेड है third to fourth week of August 2021। तो ये सारी चीज़ें एक्सपेक्टेड हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे श्योरिटी आपको कोई दे नहीं सकता, बिल्कुल भी नहीं दे सकता, लेकिन आप एक थंब रूल मान के चल सकते हो कि भाई आपको जून में नोटिफिकेशन आ जाएगा एंड जुलाई में सब कुछ सही रहा तो एग्ज़ाम फेज़ वन की हो जाएगी एंड फेज़ टू की एग्ज़ाम अगस्त में हो जाएगी। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन जो ज़्यादातर लोगों से हमें मिल रही है वो हमने आपके साथ शेयर कर दी, ठीक है। अब कुछ लोग पूछ रहे सर क्या डिले हो सकता है क्या एग्ज़ाम? ऑब्वियसली हो सकता है, अगर जो अभी वातावरण बाहर चल रहा है, ओके, तो ये कंट्रोल नहीं होता है तो डिले भी हो सकता है, सब कुछ ठीक हो जाता है तो डिले नहीं होगा और जैसे एक्सपेक्टेशन है हमारी डेट्स की, एग्ज़ाम वैसे कंडक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें तो बहुत छोटी सी थी, लेकिन कुछ लोगों ने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रखा है, मतलब स्टूडेंट्स इसी चीज़ में पड़े हुए हैं अभी भी, नोटिफिकेशन आएगी तो हम तैयारी करेंगे या नोटिफिकेशन नहीं आई इस साल तो क्या होगा। देखिए अगर आपको नोटिफिकेशन जून में आ जाती है और आप ये सोचते रहे कि नहीं नोटिफिकेशन आएगी तभी मैं प्रिपेयर करूँगा, तो आप देखिए आप अपना टाइम कितना लूज़ कर देंगे। ऑलरेडी मई ख़त्म हो गया है, जून स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अभी जून का थर्ड वीक में अगर नोटिफिकेशन आती है, यानी कि एटलीस्ट थ्री वीक्स, यानी आप ट्वेंटी ट्वेंटी वन डेज लूज़ कर जाएंगे एंड ट्वेंटी ट्वेंटी वन डेज में आप कितनी प्रैक्टिस कर सकते हैं इसको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग ऑलरेडी पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी में लगे हुए हैं, वो लोग ये नोटिफिकेशन की डेट के चक्कर में नहीं पढ़ रहे हैं, बिकॉज देखिए ये आपका जो NABARD Grade A हो या RBI ग्रेड बी हो या फिर SEBI का एग्ज़ाम हो, इनका एक बेसिक जो पैटर्न है ना वो कॉमन है, आप सबको पता है क्या है। जैसे फेज़ वन में रीजनिंग है, राइट, फेज़ टू फेज़ वन में क्वांट भी है, देन इंग्लिश भी है, राइट, जनरल अवेयरनेस भी है। तो ये चीज़ तो बेसिक है, आप कोई भी एग्जाम दो आपको रीजनिंग मिलेगा, क्वांट मिलेगा, इंग्लिश मिलेगा, जीए मिलेगा, करेक्ट है। अभी जैसे NABARD हो गया, RBI ग्रेड भी हो गया, तो यहाँ पे आपको फेज़ टू में डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश भी मिलेगा, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश मिलेगा। यहाँ पे आपको ऐसे राइटिंग होता है, लेटर राइटिंग होता है, कॉम्प्रिहेंशन होता है, ये आपको खुद टाइपिंग करना होगा आपके कीबोर्ड से और आपको आंसर देने होंगे, है ना। तो ये सब चीज़ें बेसिक हैं, ये आपको चाहे NABARD का एग्जाम आए, चाहे SEBI का है, चाहे RBI का है, आपको ये करनी ही है। तो आप क्यों एग्ज़ाम की नोटिफिकेशन की डेट के चक्कर में अपना बहुत ही कीमती समय बर्बाद कर रहे हो? हम्म वेट नहीं करना है आपको, आपको प्रिपेयर्ड रहना है, बिकॉज जो लोग प्रिपेयर्ड रहते हैं उनको सक्सेस हंड्रेड परसेंट मिलती है एंड लक उन्हीं लोगों को फेवर करता है। लोग बोलते हैं ना I am not lucky या फिर मैं वो बहुत लक्की है, तो ये जो लक वाला मैटर है ना, जो लक वाला, ये किन के लिए काम करता है? जो लोग हमेशा प्रिपेयर्ड रहते हैं, ओके, जो लोग <coughs> वेट करते रहते हैं ना, ये होगा तब मैं ऐसा करूँगा, वो होगा तो मैं एक्शन लूँगा, उन लोगों के लिए लक नहीं होता और वही लोग अनलक्की बन जाते हैं। जो लोग हमेशा रेडी रहते हैं, नोटिफिकेशन आए ना आए, पता नहीं कोई और एग्ज़ाम का आ जाए, ठीक है हो सकता है ये एक एग्ज़ाम ना आए लेकिन और दो एग्ज़ाम आ जाए, हम इसके चक्कर में तैयारी नहीं करेंगे और वो जब आ जाएगी तो हम लोग केवल क्या करेंगे, पछताएंगे, अरे यार मैंने तैयारी कर ली होती तो ये एग्ज़ाम तो निकल गया, दो एग्ज़ाम और आ गए थे, है ना। तो कहने का मतलब है कि नोटिफिकेशन के ये चक्कर से बाहर निकलिए, एग्ज़ाम जब आनी है आएगी, जब होनी है होगी, जिसे टॉप करना है वो टॉप करेगा, जिसे ग्रेड ए ऑफिसर बनना है वो बन ही जाएगा, वो इनके चक्कर में बैठेगा नहीं। तो प्लीज़ अपने आप को लक्की बनाइए, प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, बी प्रिपेयर्ड, एग्ज़ाम आएगी, आप इजीली क्वालिफाई कर लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ मैंने थोड़ा क्लियर करना सोचा क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में यही डाउट चल रहा है नोटिफिकेशन आएगी कि नहीं। चलिए अब हम देखते हैं बेसिक Exam Pattern कैसा है। आपका ये जो एग्ज़ाम है NABARD Grade A का, तो ये तीन फेज़ में होगा, phase one, phase two and interview, right. या फिर आप प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो फेज़ वन बेसिक स्ट्रक्चर है क्या है, रीजनिंग एक होगा सेक्शन, उसमें 20 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, ये सब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे। इंग्लिश होगा 40 मार्क्स का यहाँ पर। कंप्यूटर नॉलेज एक इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा होता है, वो है 20 मार्क्स का, okay. Then general awareness as usual 20 marks का है। मैथ्स यानी कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड है 20 मार्क्स का। देन यहाँ पर एक इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज, ये 40 मार्क्स का है, ओके, 40 मार्क्स का है। And agriculture and rural development, ये है ARD जिसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म, ये भी 40 मार्क्स का है। तो ये जो एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट है, ये बेसिकली ये जो NABARD बैंक है उसका जो वर्क एरिया है उससे रिलेटेड है, है ना, उस पर फोकस्ड है। And economic and social issues, ये भी कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी को लेकर ही रिवॉल्व इसके अराउंड करता है। तो ये सारे सब्जेक्ट्स यानी कि one two three four five six seven, total seven subjects आपके फेज़ वन का जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा, उसमें आएगा। और यहाँ पर टोटल कितने मार्क्स क्वेश्चन होंगे देख लीजिए, 200 मार्क्स हो जाते हैं, है ना। ये देखिए reasoning 20, 40 English 60, then this 20 80 and this 100। Again ये 40 40 80 एंड 20 100 एंड टोटल 200 मार्क्स के क्वेश्चन है। टोटल फेज़ वन का 200 मार्क्स का स्कोर होता है टोटल में, एंड टाइम मिलेगा आपको 120 मिनट्स, राइट। तो यहाँ तक आई होप आपको फेज़ वन की क्लैरिटी हो गई है। सिंपल एग्जाम है, अगर आप सिस्टमेटिक वे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं, आज भी स्टार्ट करते हैं, इजीली क्वालिफाई कर जाओगे, बिलीव मी, इजीली क्वालिफाई कर जाओगे। लेकिन आपको आज ही स्टार्ट करना होगा, आपको एग्जाम के नोटिफिकेशन का वेट नहीं करना होगा। You can't afford losing time now. Okay, phase two में देखिए क्या है, दो ही पेपर हैं फेज़ टू में। पेपर वन है जनरल इंग्लिश, यानी कि जो डिस्क्रिप्टिव जिसके बारे में मैंने बताया था, यहाँ पे आपको टाइपिंग करना है, ऑनलाइन टाइपिंग करना है थ्रू कीबोर्ड, उस टाइपिंग करके अपने आंसर्स लिखने हैं। ओके, यहाँ पे आपकी राइटिंग स्किल्स की बेसिकली असेसमेंट होगी। जनरल इंग्लिश में आपकी जो राइटिंग स्किल्स कैसा है, आप लेटर राइटिंग कर सकते हो क्या, ऐसे आप कैसा लिखते हो, है ना। क्योंकि आप एक बार जब मैनेजर बन जाओगे, असिस्टेंट मैनेजर बन जाओगे, तो वहाँ पर आपको ये मैथ्स के क्वेश्चन नहीं सॉल्व करने बैठ के ऑफिस में, ठीक है ना। आपको कोई नहीं बोलेगा भाई क्वांट का एक क्वेश्चन है सॉल्व करो, रीजनिंग का एक पजल सॉल्व करके दे दो, बिल्कुल नहीं। आपका काम वहाँ पर क्या है, डे टू डे कम्युनिकेशन होगा। तो मैं तो कहूँगा कि पूरा ये जो एग्जाम है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपका जनरल इंग्लिश ही है, बिकॉज आपको आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं प्लस आपकी ड्राफ्टिंग स्किल, राइटिंग स्किल्स ही थ्रू आउट करियर आपके साथ रहने वाली हैं, वही आपको जब आप ऑफिसर बन जाते हो तो हेल्प करती है। तो इसीलिए एक स्पेशल पेपर बनाया गया है जनरल इंग्लिश का, डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में, यानी टाइपिंग करना है। इसके लिए आपको 90 मिनट्स का टाइम मिलेगा और उसके मार्क्स होंगे टोटल 100। यहाँ पे आपको लेटर राइटिंग आएगा, एसे आएगा, प्रेस से आएगा एंड आपको कॉम्प्रिहेंशन आ जाएगा। कॉम्प्रिहेंशन इसमें से कुछ भी आ सकता है, हो सकता है एक आध चीज़ इसमें से ना आए, बट यही चीज़ें हैं, इन्हीं चीज़ को इंक्लूड किया जाता है जनरल इंग्लिश के डिस्क्रिप्टिव पेपर में। Okay, next paper economic and social issues and agriculture and rural development with focus on rural India. देखिए NABARD बैंक ही रूरल इंडिया के डेवलपमेंट के लिए बनी है, तो उसका ये जो पेपर होंगे वो सबके सब रूरल इंडिया पे ही फोकस करेंगे। तो अभी हमने जो फेज़ वन में देखा था इकोनॉमिक एंड सोशल इशूज़ और एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट, इनके अलग अलग सेक्शन दिए थे, बट यहाँ पर क्या है उन दोनों को मर्ज कर दिया जाएगा और ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट ही होगा। ओके, <coughs> फेज़ वन में जिस टाइप के क्वेश्चन होंगे उससे थोड़े और इलेबोरेट क्वेश्चन, थोड़े से और डिटेल्ड क्वेश्चंस होंगे फेज़ टू में, लेकिन पेपर दोनों का मिलाकर एक ही होगा। 90 मिनट्स का समय मिलेगा एंड टोटल मार्क्स होंगे 100। तो ये आपका फेज़ टू का पैटर्न है, बस सिंपल। इसके बाद में डायरेक्टली आप इंटरव्यू में जाओगे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, अब एलिजिबिलिटी क्या है, क्या कौन कौन लोग ये एग्ज़ाम दे सकते हैं? तो अभी तक नोटिफिकेशन आई नहीं है, तो आपको बता दूं मैं जो भी बता रहा हूं वो 2020 का जो नोटिफिकेशन था उसके आधार पर बता रहा हूं, ठीक है। आप ये मत समझिए कि यही नोटिफि इसी तरह के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आने वाले एग्जाम में भी रहेगी, हो सकती है चांसेस वही हैं, लेकिन फिर भी भाई अब जैसे लास्ट टाइम आपने देखा कि RBI के एग्जाम की जो नोटिफिकेशन आई थी उसमें बहुत सारे एलिजिबिलिटी में चेंजेस कर दिए थे उन्होंने, तो हो सकता है कि NABARD में भी हो जाए, हो सकता है कुछ भी ना हो, वी कैन नॉट से। इसीलिए मैं क्लियरली बता रहा हूँ कि मैं जो भी एलिजिबिलिटी का बताऊंगा क्राइटेरिया वो लास्ट ईयर 2020 का जो नोटिफिकेशन था उसको बेस रख के बता रहा हूँ, आने वाले जो नोटिफिकेशन है उसमें चेंजेस हो सकते हैं, ठीक है। देखिए अभी अगर आप 2020 में टोटल वैकेंसीज देखें, अगर असिस्टेंट मैनेजर जो ग्रेड ए है आपका NABARD एग्जाम का, तो उसमें टोटल वैकेंसीज कितनी आई थी, रूरल डेवलपमेंट बैंकिंग सर्विस ये वाला जो कॉलम के अंदर जो वैकेंसीज आई टोटल वो थी 139, टोटल वैकेंसीज आई थी 139, ठीक है। और इसका जो एज है, एज कितना मांगते हैं, the candidate must be between 21 to 30 years of age, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोगों को कन्फ्यूजन है कि एज बार 30 से ज़्यादा है, नहीं है, ठीक है। NABARD का जो ग्रेड ए है, NABARD का ग्रेड ए है उसका जो एज क्राइटेरिया है that is 21 to 30 years of age, ठीक है। ये चीज़ क्लियर रखिए, अगर आप इस एज ग्रुप के अंदर आ रहे हो then you are very well qualified for NABARD grade A exam, right. और देखिए इसमें वैकेंसीज काफ़ी अच्छी आती है, लास्ट ईयर जो आई थी वो थी 139, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस बार भी अराउंड 150 तो आनी चाहिए, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस क्या क्या रिक्वायरमेंट है, तो देखिए ये जो भी क्वालिफिकेशन है ना, ये मैंने जो नोटिफिकेशन था डायरेक्टली वहीं से उठाया है, इसमें कुछ चेंजेस नहीं किया। 2020 का जो नोटिफिकेशन था वहीं से उठा के मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो last year assistant manager grade A rural development and banking service R D B B S बोलते हैं, इसके अंदर 139 पोस्ट आई थी, अभी हमने देखा। और उसकी जो रिक्वायरमेंट थी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वो क्या थी, bachelor's degree in any subject from a recognised university, यानी कि आपको बस एक ग्रेजुएट होना है bachelor's degree with a minimum, अब मिनिमम कितना है, 50% मार्क्स, मिनिमम 50। अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हो तो आपको मिनिमम 50% मार्क्स चाहिए आपके बैचलर्स डिग्री में, इन एग्रीगेट, यानी टोटल आपके पूरी ईयर्स को मिला के चाहिए 50% एग्रीगेट मार्क्स, ठीक है। फिर बाद में आप अलग अलग कैटेगरीज में फिर वहाँ पे आपको रिलैक्सेशन भी हो जाएगी। या फिर अगर आपने बैचलर्स के बाद में पीजी किया है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है, तो वहाँ पर भी 50% मार्क ही मांगे गए हैं, यानी आप चाहे ग्रेजुएट हो चाहे पोस्ट ग्रेजुएट हो, आपको 50% मार्क लाने हैं इन एग्रीगेट। या फिर आपने पीएचडी की हो, ठीक है, पीएचडी की है तो कोई इशू नहीं, डायरेक्टली आप अप्लाई कर दीजिए। या फिर अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, कॉस्ट अकाउंटेंट हो, कंपनी सेक्रेटरी हो, इसके साथ साथ आपके पास में बैचलर्स डिग्री भी होनी चाहिए, या फिर दो साल का full time PG diploma in management या फिर फुल टाइम एमबीए डिग्री हो from institutions recognised by government of India UGC with bachelor's degree in any discipline, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, तो भी आप एलिजिबल हो NABARD Grade A एग्ज़ाम को देने के लिए। तो ये बेसिक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है NABARD के ग्रेड ए एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है। अब देखिए बहुत सारी जो यूनिवर्सिटीज़ होती है ना वो परसेंटेज मार्क्स देती नहीं है, वो वहाँ पे सीजीपीए इस तरह का सिस्टम चलता है, तो उसके लिए भी क्लैरिफिकेशन दिया है उन्होंने लास्ट ईयर नोटिफिकेशन में। क्या कहा है, some universities and institutes do not award class और percentage of marks and allot aggregate grade points, है ना। बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स में परसेंटेज नहीं मिलता है या फिर फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास भी नहीं बताते, वो डायरेक्टली ग्रेड पॉइंट्स का ग्रेड सिस्टम यूज़ करते हैं, है ना, जैसे सीजीपीए वगैरह बोलते हैं। तो उस केस में क्या होगा, University institute defines criteria for conversion of aggregate grade point into class और percentage of marks and the same will be accepted. यानी कि वो यूनिवर्सिटी ही खुद भी उनका एक सिस्टम बता देती है कि भाई अगर हमारा जो ग्रेड पॉइंट है उसको आप किसी क्लास में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं या फिर परसेंटेज में, वो उनके मार्कशीट पे उन्होंने लिखा होता है, तो उस जो भी उनके मार्कशीट पे लिखा होगा उसको एक्सेप्ट किया जाएगा NABARD के द्वारा। लेकिन where the university or institute does not define criteria for conversion of aggregate grade point into class or percentage of marks, the undefined parameters would be worked out as under. अगर सोचिए किसी यूनिवर्सिटी ने अपनी मार्कशीट में ग्रेड पॉइंट दिए हैं और उसने ये क्राइटेरिया बताया ही नहीं है कि भाई इसको हम क्लास में या फिर परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करें, तो उसके लिए NABARD ने ये टेबल दे दिया है, इसके हिसाब से फिर वो ग्रेड पॉइंट का कन्वर्शन होगा। देख लीजिए यहाँ पे अगर किसी का C G P A, O G P A या फिर C P I ten point scale पे सिक्स पॉइंट सेवन फाइव दिया है तो उसको फर्स्ट क्लास माना जाएगा और उसका जो एग्रीगेट परसेंट माना जाएगा it will be 60, ठीक है। अब किसी का 6.25 है तो वो सेकंड क्लास हो जाएगा and it will be equivalent to 55%। किसी का 5.75 है तो again second class 50% and 5.25 is 45%। और हमको क्या चाहिए, एटलीस्ट 50% चाहिए, राइट। तो उसके हिसाब से आपको 5.75 के ऊपर या फिर 5.75 तो लाना ही होगा। तो ये एकदम क्लैरिटी कर दी। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये भी टेंशन रहता है कि सर हमारे तो जो यूनिवर्सिटी है या हमारा जो इंस्टीट्यूट था उसने तो सी जी पी ए सिस्टम या फिर 10 पॉइंट स्केल के ऊपर जो ग्रेडिंग होती है वो दी है, अब मैं कैसे परसेंटेज लाऊं, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। और यूनिवर्सिटी से कुछ ऐसा हमको क्लियरली डिफाइंड नहीं है भाई कि इतने पॉइंट को इतना परसेंटेज माना जाएगा। अगर आपकी यूनिवर्सिटी डिफाइन नहीं करती है, नो प्रॉब्लम, ये जो हमने टेबल दिया है इसको देख के आप अपना डिसाइड खुद कर सकते हैं, आपको मालूम पड़ जाएगा आप एलिजिबल हो या नहीं हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Okay, now what is the basic selection procedure. Selection procedure क्या है, जो मैंने पहले भी बताया आपको, ग्रेड एग्जाम के लिए जो NABARD का ग्रेड ए एग्जाम है वहाँ पे फेज़ वन यानी कि प्रिलिमिनरी एग्जाम है। ओके, और यहाँ पे देखिए एक चीज़ बता दूं कि एक तो है रूरल डेवलपमेंट बैंकिंग सर्विसेज, ये जनरल है। ओके, इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी आती है और इसी के बारे में आज हम डिटेल में बात कर रहे हैं। देन और एक होता है राजभाषा और लीगल सर्विसेज। तो राजभाषा और जो लीगल सर्विसेज हैं इसके लिए आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन थोड़ी अलग होती है और यहाँ पे पोस्ट भी बहुत कम होती है, ठीक है ना। राजभाषा के लिए आपका इंग्लिश हिंदी का कुछ ग्रेजुएशन वगैरह चाहिए, लीगल के लिए you should be having law degree and all. तो वहाँ पर वैकेंसी कम है एंड वहाँ का थोड़ा आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है दैट इज़ डिफरेंट. हम लोग जो बात कर रहे हैं ना, it is for RDBS, that is rural development banking services. यहाँ पे वैकेंसी बहुत ज़्यादा आती है, इसमें कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। तो ग्रेड ए, ओके, यहाँ पर जो RDBS है, लेकिन ये जो ग्रेड ए में फेज़ वन होता है वो तीनों के लिए सेम होगा, ठीक है ना। चाहे वो आप राजभाषा अधिकारी के लिए करो, लीगल सर्विस के लिए करो या फिर RDBS के लिए करो, आपको सेम एग्जाम है। तो उसमें देखिए वही जो मैंने आपको बताया था, MCQs वाले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप, टोटल आपका 120 मिनट्स होता है, ओके, टाइम पीरियड एंड आपका टोटल मार्क्स होते हैं 200। और ये जो टाइम पीरियड है ना, ये कंपोजिट टाइम पीरियड रहेगा, राइट। देखिए अब टेस्ट ऑफ रीजनिंग में वही 20 मार्क्स के क्वेश्चन, इंग्लिश लैंग्वेज के 40 marks, computer knowledge 20 marks, general awareness 20 marks, quantitative aptitude 20 marks, economic and social issues with focus on rural India 40 marks and agriculture and rural development with focus on rural India कितना 40 मार्क्स, ठीक है। ये चीज़ मैंने अभी डिस्कस की थी। अगेन ये आपका जो नोटिफिकेशन था 2020 का लास्ट ईयर, उसका ही मैंने स्क्रीनशॉट आपके साथ शेयर किया है, ठीक है। तो ये आपका फेज़ वन हो गया। कमिंग टू फेज टू या फिर मेंस एग्जाम जो बोलते हैं, main exam will be online again and will be a mix of MCQs and descriptive pattern. यहाँ पे MCQs भी होंगे और डिस्क्रिप्टिव भी होगा। डिस्क्रिप्टिव कौन सा है? पेपर वन, यानी कि इंग्लिश का जो जनरल इंग्लिश का पेपर है दैट इज डिस्क्रिप्टिव. यहाँ पे आपकी राइटिंग स्किल्स, ओके, वो भी कौन सी, ऑनलाइन थ्रू कीबोर्ड चेक की जाएंगी। आप ऑनलाइन आप कीबोर्ड पे कैसा काम कर सकते हो, कितना अच्छा ड्राफ्टिंग कर सकते हो, उसको देखा जाएगा। The paper will have descriptive questions, right. Descriptive questions होंगे। यहाँ पे कौन से कौन से टाइप के क्वेश्चन होंगे, देखिए यहाँ पे इंग्लिश ऐसे राइटिंग होगा, कॉम्प्रिहेंशन होगा, रिपोर्ट राइटिंग होगा, पैराग्राफ राइटिंग होगा एंड लेटर राइटिंग होगा। तो बेसिकली वो आपकी एनालिटिकल और ड्राफ्टिंग एबिलिटीज़ देखना चाहते हैं कि आप किस तरह से अच्छे से डिस्क्राइब कर सकते हो, खुद को एक्सप्रेस कर सकते हो यूजिंग इंग्लिश, है ना। And that too in online mode, आप कीबोर्ड वगैरह यूज़ करके कैसे आप टाइप कर पाते हो, है ना। इसके लिए आपको अगेन जो टाइम ड्यूरेशन है that is one and half hours, है ना, one and half hours, total marks होंगे हंड्रेड। चलिए, then it is common for grade A, R D B S, Rajbhasha and legal, तीनों के लिए, ठीक है ना। तीनों जो अलग अलग स्ट्रीम्स हैं ग्रेड ए की, उन तीनों के लिए ये paper paper one is common. Coming to paper two, अब देखिए जो पेपर टू है, दो ही पेपर है। पेपर वन हमारा इंग्लिश हो गया, पेपर टू जो है वो एमसीक्यू फॉर्मेट में है, ये डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा, ठीक है ना। अब देखिए इसका Syllabus जो है ना, ये तीनों के लिए अलग होगा, यानी आरडीबीएस के लिए अलग है, राजभाषा के लिए अलग है और लीगल के लिए अलग है। मैं यहाँ पे आरडीबीएस का ही बता रहा हूँ because generally सारे बच्चे आरडीबीएस ही देने वाले हैं, है ना। तो आरडीबीएस के लिए क्या है, economic and social issues and agriculture and rural development with focus on rural India, ये पेपर होगा, ठीक है। आपका जो आरडीबीएस वाले बच्चे हैं उनके लिए जो पेपर टू होगा it will be economic and social issues and agriculture and rural development, यानी आपके फेज़ वन में अलग अलग थे, यहाँ पे दोनों को मिला के एक पेपर बन जाएगा, लेकिन ये भी एमसीक्यू पैटर्न में ही होगा। This will not be descriptive, it will be only MCQ pattern, ठीक है ना। ओके, तो यहाँ पर भी देखिए ड्यूरेशन कितना है, वन एंड हाफ आवर ही है एंड जो टोटल मार्क्स हैं हंड्रेड मार्क्स हैं। तो ये आपका पेपर टू हो गया एंड पेपर वन हमने इंग्लिश का देख लिया। इस तरह से आपका मेंस का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होगा। I hope आप लोगों को ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, इसके बाद में देखिए फेज़ वन फेज़ टू देख लिए, फेज़ थ्री यानी कि interview. Okay, so applicants qualifying in the phase two, that is main exam, and securing sufficiently high rank in merit shall be shortlisted for interview. यानी जो लोग मेंस एग्जाम में अच्छा स्कोर करेंगे और मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे उनको इंटरव्यू कॉल आ जाएगा। एंड जो इंटरव्यू के मार्क्स हैं they are total twenty five marks, आपको टोटल 25 मार्क का इंटरव्यू फेस करना है, ठीक है ना। एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखिए, the preliminary examination is only qualifying in nature, यानी कि जो आपकी प्रीलिम्स है फेज़ वन है वो सिर्फ क्वालिफाइंग है, उसके मार्क्स आपके सिलेक्शन में कहीं भी कोई रोल प्ले नहीं करते हैं। You have to just qualify the preliminary या फिर phase one exam. Okay, it is mean to serve as a screening test only. Candidates who qualify and rank sufficiently high as decided by NABARD shall be called for appearing at the main examination. यानी कि जो NABARD एक कट ऑफ कुछ डिसाइड करेगी प्रीलिम्स के लिए, जो बच्चे उसके ऊपर चले जाएंगे कट ऑफ में उनको मेंस के लिए भी इनविटेशन मिल जाएगा। The calling ratio for the main exam shall be one is to twenty five, यानी कि मेन एग्जाम के लिए कितने कॉलिंग रेशियो क्या होगा, One is to twenty five, एक पोस्ट के लिए पच्चीस बच्चे मेंस एग्जाम देंगे, right. Then there will be penalty for wrong answers marked by candidate. बिल्कुल यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी होगी, पेनल्टी मिलेगी अगर आप कोई आंसर गलत मार्क करते हो। For every wrong answer marked, one fourth of the marks assigned to that question will be deducted as penalty in phase one and phase two both. चाहे आप फेज वन की एग्जाम की बात करो या फेज टू, दोनों में आपको नेगेटिव मार्किंग होगी। और कितनी नेगेटिव मार्किंग होगी? One fourth of the marks assigned to a question. यानी अगर किसी क्वेश्चन को एक मार्क दिया गया है और अगर आप गलत करते हो तो आपको पॉइंट टू फाइव मार्क्स डिडक्ट हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग है दोनों में, फेज वन में भी और फेज टू में भी। Cut offs in phase one and phase two may be applied in two stages on scores in individual test and on total score. जो आपके फेज वन फेज टू के कट ऑफ्स होंगे, दो टाइप के कट ऑफ आपको क्लियर करने हो। कैसे? पहले तो आपको इंडिविजुअल टेस्ट में, यानी रीजनिंग का एक कट ऑफ है, क्वांट का एक कट ऑफ है, इस तरह से इंडिविजुअल टेस्ट में कट ऑफ क्लियर करने होंगे। उसके बाद में टोटल स्कोर पूरा दो सौ मार्क्स अगर फेज वन है तो दो सौ में से टोटल एक अलग कट ऑफ बनेगा, उसको भी क्लियर करना पड़ेगा। सिमिलरली फेज टू में भी ऐसा ही होगा, है ना। तो ये चीज़ें आपको बहुत ध्यान रखनी है। निगेटिव मार्किंग भी है और कट ऑफ आपको इंडिविजुअल टेस्ट में भी क्लियर करना है, ओवरऑल टोटल स्कोर का कट ऑफ भी क्लियर करना है, ठीक है। I hope इतना सब कुछ आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ओहो हो, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप सभी का मनपसंद topic salary and perks. I hope आप सब लोग इसी का इंतजार कर रहे थे और मुझे लगता है इसको पहले बता देता तो आप ये पूरा वीडियो भी नहीं देखते हैं ना, खुश होकर पहले ही चले जाते, इसीलिए इसको हमने लास्ट में रखा है। चलिए इमोल्यूमेंट्स एंड सर्विस कंडीशंस, देखिए बता दूं फिर से दो हज़ार बीस का जो एग्जाम था उसके नोटिफिकेशन से ही मैंने कॉपी किया है, कुछ भी चेंजेस नहीं किए हैं, तो ये आपको लास्ट ईयर का नोटिफिकेशन में सेम चीज़ देखने को मिल जाएगी। तो पे स्केल देखिए, selected candidates will draw a starting basic pay of rupees twenty eight thousand one hundred fifty per month. यानी जैसे ही आप जॉब ज्वाइन करते हो NABARD में एज ग्रेड ए, तो आपका जो बेसिक पे होगा it will be twenty eight thousand one hundred fifty rupees per month in the scale of rupees twenty eight one fifty one five five zero four. फिर ये बहुत सारी स्केल्स दे दी उन्होंने, ठीक है। फाइनली आप यहाँ तक पहुँच जाओगे, ठीक है, at the end of your career. Applicable to officers in grade A and they will be eligible for dearness allowance. आपको इसके अलावा डीए भी मिलेगा, एक तो बेसिक पे हो गई, ठीक है, बेसिक पे हो गई, उसके अलावा आपको डीए मिलेगा, लोकल कंपेंसेटरी अलाउंस मिलेगा, लोकल कंपेंसेटरी अलाउंस, उसके साथ में आपको हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, यानी कि एच आर ए मिलेगा, है ना, and grade allowance as per rules in force from time to time. आपको ग्रेड अलाउंस भी एक अलग से मिलेगा, ठीक है, जो कि NABARD डिसाइड करेगी। अभी अगर एट प्रेजेंट आप देखो तो स्टार्टिंग में आपके जो टोटल <coughs> ग्रॉस इमोल्यूमेंट्स होते हैं salary, it will be around rupees sixty two thousand six hundred, ठीक है।
ओके, अब इसके अलावा परक्यूसाइट्स क्या क्या हैं? Banks accommodation subject to availability, reimbursement of expenses for maintenance of vehicle for official purpose, newspaper, internet, telephone charges, book grant, allowance for furnishing of residence etcetera as per eligibility. ठीक है, आपको एक तो बैंक का अकोमोडेशन मिलेगा, NABARD के क्वार्टर्स वगैरह होंगे, घर मिलेगा आपको, और अगर नहीं है तो आप वो लीज़ पे भी आपको फैसिलिटी है, आप कहीं ले लो और लीज़ आउट करवा दिया जाएगा। देन आपका जो मेंटेनेंस, व्हीकल का जो मेंटेनेंस है उसके लिए एक्सपेंसेस भी आप रियम्बर्स कर सकते हो, न्यूज़पेपर के लिए, इंटरनेट फैसिलिटी लेने के लिए, घर का टेलीफोन के चार्जेस बिल भी कुछ आपको अमाउंट मिलेगा, बुक्स लेने के लिए अमाउंट मिलेगा। ठीक है, आपको फर्नीचर अगर आपको लेना है घर के लिए तो उसके लिए भी कुछ होगा, वो उसका अलग क्राइटेरिया होगा कि भाई आपको तीन साल, दो साल, पाँच साल, कितने साल में मिलता है वो अलग बात है, लेकिन मिलेगा। ठीक है ना, बहुत सारे पर्क्स अच्छे हैं यहाँ पे। Free dispensary facility besides reimbursement of medical expenses for OPD treatment, hospitalization as per eligibility. आपको फ्री डिस्पेंसरी फैसिलिटी भी मिलेगी, ये बहुत अच्छा है। आपको मेडिकल जो आप डॉक्टर पास जाते हो तो ये भी शायद कहीं ना कहीं उनके पास उन्होंने ये डिस्पेंसरी फैसिलिटीज़ क्रिएट की हुई हैं, तो आपको बाहर कहीं डॉक्टर पास भी नहीं जाना है अगर आप बीमार पड़ते हो। इसके साथ साथ आपके मेडिकल एक्सपेंस भी आप रियम्बर्स कर सकोगे। इसके अलावा इंटरेस्ट फ्री फेस्टिवल एडवांस मिलेगा आपको। देन लीव ट्रेवल कंसेशन मिलेगा once in two years for self, spouse and eligible dependents. यानी आप कहीं घूमना जाना चाहते हो तो आपको हर दो साल में एक बार खुद के लिए, अपनी वाइफ के लिए और अपने डिपेंडेंट्स के लिए लीव ट्रेवल कंसेशन भी मिलेगा, एलटीसी बोलते हैं। Then loans and advances at concessional rates of interest for housing, car, education of children, consumer articles, personal computer. इस तरह के आपको लोन्स भी बहुत ही कंसेशनल रेट्स पे मिल जाएंगे। तो देखिए ना, एक तो आपको बढ़िया जॉब मिल रहा है, अच्छी सैलरी मिल रही है, अच्छा अकोमोडेशन मिल रहा है, आपको बहुत अच्छे अच्छे पर्क्स मिल रहे हैं, राइट। इसके साथ साथ आपको अगर लोन वगैरह लेना है तो उस लोन पे भी आपको लोन जो है वो कम ब्याज दरों पे, कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिल जाएगा। आपको डॉक्टर के पास जाना भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपकी डिस्पेंसरी भी आपको मिल जाएगी वहीं पे, आपके मेडिकल एक्सपेंस भी सब रियम्बर्स हो जाएंगे। और क्या चाहिए बताइए, थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए, लाइफ सेट हो जाएगी, right. Then Candidates selected for the post will be governed by the defined contribution to new pension scheme in addition to the benefits of gratuity and optional group term insurance plan. वाह वाह क्या बात। देखिए, एक तो आप न्यू पेंशन स्कीम के लिए भी एलिजिबल हो जाओगे, इसमें भी कंट्रीब्यूशन जाएगा, यानी कि आप जब जॉब ख़त्म होगी, जब आप रिटायर हो जाओगे तो आपको पेंशन भी मिलेगी। देन आपको ग्रेचुटी भी, आप इसके लिए भी एलिजिबल हो, ग्रेचुटी की फ़ायदा भी मिलेगा, और ऑप्शनल होगा एक ग्रुप टर्म इंश्योरेंस प्लान, आप उसको भी अवेल कर सकते हो। तो भाई पूरा जितने जितने एरियाज होते हैं ह्यूमन लाइफ के जहाँ पे पैसे की ज़रूरत पड़ती है, वो सारी चीज़ें कवर कर ली गई हैं। आपको और कुछ नहीं करना है, शांति से बढ़िया जॉब करना है, अच्छी लाइफ एंजॉय करनी है। देखिए बढ़िया सैलरी और पर्क्स हैं, है ना। आई होप आप लोगों को अभी इंटरेस्ट काफ़ी आ रहा होगा, राइट।
चलिए आगे देखते हैं प्रोबेशन पीरियड क्या है, अकोमोडेशन और ट्रांसफर्स वगैरह। तो देखिए प्रोबेशन की बात की जाए तो initial appointment of a selected applicant will be on probation for a period of two years. आपको दो साल का प्रोबेशन रहेगा, ठीक है ना, उसके बाद ही आप कंफर्म हो जाओगे सर्विस में। And it may which may at the bank's discretion be extended for a further maximum period of one year. यानी अगर आपने कुछ गड़बड़ करी NABARD में जाने के बाद, ठीक से काम नहीं किया या फिर वहाँ पे कुछ भी इशू क्रिएट किया, तो हो सकता है कि बैंक आपका प्रोबेशन एक साल और बढ़ा सकती है। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है आपको कि आप प्रोबेशन में जब रहो तो बहुत ही अच्छे से परफॉर्मेंस दो, सो that आपका प्रोबेशन दो साल में ही ख़त्म हो जाए और आपको सर्विस में कंफर्म कर लिया जाए, right. Okay, then at certain centres limited number of residential quarters are available. मतलब हर जगह पर जो क्वार्टर्स है ना उन बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं बने हुए हैं, तो कहीं कहीं पे जो क्वार्टर्स है वो लिमिटेड नंबर में है। वहाँ पे आपको हो सकता है कि इनिशियली NABARD की फैसिलिटी, जो रेसिडेंशियल क्वार्टर्स की फैसिलिटी है वो अवेलेबल ना हो आपके लिए। तो उस केस में क्या होगा, facility for securing residential accommodation on lease however exits exist at all the centres, यानी कि आपको लीज पे अकोमोडेशन मिल जाएगा और उसका जो खर्चा है वो NABARD उठाएगी। ये फैसिलिटी तो आपको कहीं भी मिलेगी। All the candidates selected for appointment by the bank are liable to be posted and transferred anywhere in India. ये चीज़ बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि ये कोई स्टेट गवर्नमेंट जॉब नहीं है, it is all India job. आपको कहीं भी NABARD की ऑफिसेज ऑल ओवर इंडिया जहाँ भी हैं कहीं भी पोस्टिंग होगी, and you should be ready to go and serve anywhere throughout India if you want to work as NABARD grade A assistant manager, right. तो ये ट्रांसफरेबल जॉब है, थ्रू आउट इंडिया आपको कहीं भी जाके जॉब करना होगा, लेकिन आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बिकॉज बहुत अच्छी रेसिडेंशियल क्वार्टर्स होते हैं इनके और जो पर्क्स हैं, सैलरी है बहुत बढ़िया है। तो आई होप कि आपको ये सब चीज़ें सुनकर मालूम होने के बाद काफ़ी मोटिवेशन आ रहा होगा, and you should be motivated and you should not wait for the notification to come, you should start immediately. And I think अगर आप थोड़ा मेहनत कर लेते हैं तो आगे आपका फ्यूचर बहुत ब्राइट है। Okay, so prepare smartly and sincerely and you will achieve success definitely. Thank you so much friends, thank you so much for being with us. Have a nice day, wish you good luck, thank you, bye bye.